हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी चॉकलेट बार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपके बच्चों को भी चॉकलेट खाना पसंद है तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने आधा कप मूंगफली लिया है और इसे हम लो फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक कि इसके छिलके ना छूटने लगे। तो यहाँ पे देखिए मूंगफली रोस्ट हो चुकी है और अब इसके छिलकों को हम निकाल लेंगे और इसे मैंने एक छोटे से पॉलीथीन बैग में डाल लिया है और इसे मैं कूट लूँगी। तो यहाँ पे देखिए ये कितने अच्छे से क्रश हो चुकी है और इसे हम एक बड़े से मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे और और यहाँ पे मैंने 10 ये कोकोनट कुकीज़ लिया है। आप यहाँ पे कोई भी मीठे बिस्कुट ले सकते हैं और इसे भी हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से ये पाउडर हो गई है। तो और इसे भी हम मूंगफली में मिला लेंगे। और यहाँ पे मैं आधे कप मूसली ले रही हूँ। इसे हम हल्का सा चला लेंगे मिक्सी को, जिससे कि दरदरी हो जाएगी। अगर आप मूसली नहीं डालना चाहते तो बिस्कुट की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा। और इसमें अच्छे बाइंडिंग के लिए मैंने यहाँ पे खजूर लिया है। खजूर बहुत ही हेल्दी होती है और इसके बीज को हम निकाल लेंगे और ये आधे कप से थोड़ी सी ज़्यादा है और इसे भी मैं पीस लेती हूँ। इससे चॉकलेट बार में बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। आप यहाँ पे खजूर ज़्यादा नहीं डालना चाहते तो यहाँ पे आधे आधे किशमिश और खजूर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छे तरीके से मिला लिया है और इसमें अच्छी बाइंडिंग आ गई है। अगर आपको लगे कि थोड़ी सी ये नहीं बन रही है तो यहाँ पे एक दो चम्मच दूध डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा लंबा लंबा इसे बना लिया है। इससे हमारी चॉकलेट बार देखने में और अच्छी लगती है। आप यहाँ पे राउंड, चौकोर या इस तरह से लंबा किसी भी तरह से बना सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने सारे बना लिए हैं और अब इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। और जब तक हमारी ये बार ठंडी हो रही है तब तक मैं यहाँ पे डार्क कंपाउंड चॉकलेट ले रही हूँ और इसे हम अच्छे तरीके से मेल्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए चॉकलेट मेल्ट हो गई है और ये हमारी बार भी ठंडी हो गई है। तो अब हम इसमें इसे डालेंगे एक एक करके और चारों तरफ से इसमें चॉकलेट लगा देंगे। और इसे मैं बटर पेपर के ऊपर रख रही हूँ।
तो इसी तरह से हम सभी अपने बार में इस तरह से चॉकलेट की कोटिंग कर देंगे। और अब इसे पाँच मिनट के लिए मैं फिर से फ्रिज में रख रही हूँ, जिससे कि चॉकलेट अच्छे से सेट हो जाएँगे। और बाकी का जो मेल्ट हुआ चॉकलेट था उसे मैंने एक कोन में डाल दिया है और इसके ऊपर हम थोड़ा थोड़ा इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे। और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी एडिबल मोती लगा रही हूँ, जिससे कि देखने में और अच्छी लगेगी। आप इस मिठाई को किसी त्यौहार में भी बना सकते हैं। ये बड़ों से लेकर बच्चों तक सभी को बहुत पसंद आती है और ये हेल्दी भी बहुत है और इसकी सेल्फ लाइफ भी बहुत दिन तक है। आप आराम से इसे एक ही बार बहुत ज़्यादा बना के रख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे चॉकलेट बार तैयार है। इसके किनारों में जो ज़्यादा चॉकलेट है उसे हम निकाल लेंगे। और उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, अंदर से एकदम क्रंची होती है और टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। अगर मेरी वीडियो ट्राई करने के बाद आपको पसंद आती हो तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और चलिए मिलते हैं हम अगले रेसिपी में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।